हुँ हम एक house structure की planning strategy से स्टार्ट करेंग कैसे हमें इसकी आर्गिटक्ट्ट्ट्र रहें गया planning बनानी है planning करनी है तो plot area जो हमें दे राखा वो आप देख सकते हों यहां पे कितने का दे रखा है थर्टी वाइक 30 square foot का दे रखा है इसको महीं modern house structure के ही अज़ाब से छोड़ना होता रहना है चारो तरफ या कुछ area में इकम पर्हार होता है one side रहना है कुछ area में two sided आपको set back area छोड़ना होता है अपने ऐसे set back क्या हो गया जो आप ड्रॉइया अपने plot area से space छोड़ हो जितना भी construction वह आप plot line पे ना करके उससे थोड़े से space छोड़के create कर रहे हो अपना building structure उस setback area में आप balcony का projection ले सकते हो लेकिन आपको उसको complete cover करने की permission नहीं होती, आपको spacing छोड़के ही create करना होता है, ठीक है, सब यहाँ पर हम अपना plot area लिया हमने यहाँ पर सब सब पहले हम क्या करते है में site layout तेयर करते है, site layout में कि हम यह बताएंगे कि आसपास में हमारे क्या चीज है कैसे हम उसको plan करना है ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा structure आरा है ठीक है, setback हम लेके चल रहे हैं भाई, आपको हम, एक मिनट यहाँ पहीं हमने note अपकर देख भई क्या है हमारा हम लोड़ा है हमारी यहाँ पर कि या इस प्रॉपर्टी है बाकि दोनु साइड भी हमने यह कर दिया तो एंट्रेंस हमारा जाइटी बात है कि दे की तरफ होगा में रोड से होगा इसमें सेटन वाम की कि तू ससाइड सैड बैक हमें ले कर चलना है तो एपकी कोऑं सब्सक्राइब द आ दो का व्मॵ вок का मूर्ड्डी यह साइड सब्सक्राइब आजार का Groundは गरी दो क्या दो सब्सक्राइब अब इसमें हमने क्या करना है यहां पर पर हमने क्या चीज़ है जिसे आगे लिखा क्या है प्लब है तो आप रोड के लिए क्या कर सकते हो कितने फिट वाइड रॉड अपका आप उसकी यहां से ऑफ सेट करें दिखा सकते हो अब यह रोड आगे सीधी कंटीनियू कहीं भी होगी तो कंटीनियूशन के लिए हम क्या करते हैं कंटीनियूशन के लिए क्या करते हैं कौन से सिंबल शो करते हैं कि जिग जैक की तरह होता है कि यहां से हम जिग जैक सिंबल कर देते हैं कि आगे वाले एलिमेंट को रिम कर दिया हम रोड इक दम घर से निकल रही है सब्सक्राइब यह वह कोई जागा नहीं हो जा रहा है जी जी बस अब ठीक है बात नंता है क्या तो नहीं यह आपका footpath हो गया फेदे आपकी road हो गई क्लाइन plot हमारे ही है जिसमें हमें काम करना है road में हम यहां पर लिख देते है yes हम चाहे तो रोड की कुछ जमीन जिसे एक दो फिट छोड़ के नहीं बढ़ा सकते हैं क्लाइन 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 तो आप एंट्रेंस के लिए ramp देते हैं steps देते हैं वह उस पर आते हैं प्लाणिग करें तो आप प्लाणिग करेंगे तो आप प्लाणिग करेंगे उसके बाद स्टार्ट करेंगे अभी जो आपने road बनाए तो ऐसा दिख रहा है जैसे तो आप रोट से ही अटेश करके लेते हो ना अब इसके प्लाणिग करनी है तो प्लाणिग के लिए हम क्या करेंगे अपने प्लाणिग को कॉपी करके साइड में रखा अब सबसे पहले हैं क्यूंकि road से बिल्कुल टेश करके नहीं मनाते हैं थोड़ा सा गैप छोड़ते हैं सेट बैक स्टेंडर्ड वैसे तो तीन से चार फिट का फ्रंट का सेट बैक छोड़ा जाता है ठीक है तो हमने क्या करना होगा आगे से तीन से चार फिट का अब तो कम से कम यह ऑल साइट चोड़ा जाता है तो इस तरीके तरह चोड़ते हैं कि चार तरफ एक walk around passage बनाओ walk around passage मतलब कि हम लोग आराम से चारों तरफ वाक कर सके तो जो पास होना चाहिए वो कम से कम standard कितना होना चाहिए तीन ते बीच में कम से कम लोगि चाहिए जाता है बाद यह जितना बड़ा शाहिए उतना सेट भेक आप एड़ा सकते हो तहके नगे मॉल बनते हैं यह आपके कैश्यक्र गलते हैं इस में 25 मतुस्ट का से ड़ चोड़ा जाता है क्योंकि वहां पर क्या होता है आपके आपके फाहर इंड burial के हाँ छोड़ेक्प कर यह मैं तो इतना है इसमीः सब्सक्राइब करा है तो आपके ब्ल्हुभरप कर सकेें सेट बैक चोड़ेंगे तो प्लॉट एरिया ही हमारा क्या होगा कम हो जाएगा और अब बनाना क्या क्या चीज़ है बाइच के बनाना है और उसमें पार्किंग भी चाहिए और हाई-end तो यहाने की हाई-end में का होता है यह उस्यां अफिटे बाइच कर देते हैं वही इंग न्या नहीं होता है वही आफकी अलग होगा और आपके और अलग है और इतने से अरिया में मुझे सेट बैक चोड़ना होगा का की पार्किंग बीने नहीं आप देने अंब आपकी ऐन्य सब से पहले तुम रखा है यहां से सबसे पहले तुम आनेशनल है वी वा तो किना चोणा पड़ेगा 15 फिट 15-20 फिट 15-20 थिचे टिए तो नैशनल है वी के पास कोलनी का चंस्रक्शन होताई पहले बिंके बंती गेट उते हैं जैसे स्कूल्स होते हैं वह नहीं जो बिल्कुल शे में आके यह और परकिंड उसे इंडरी में करते हैं और बिल्यिंग का से 15 फित तक यह अगर अगर इसे उस इंडल तो वह उस उस धीपयेगा तो हम क्या कर रहे हैं इससे चार तरफ से पहले तीन फिट अब आगे से थोड़ा सा जादा छोड़ देते हैं ठीक है आगे से जादा छोड़ने के लिए आगे से एक फिट और छोड़ दिया चार फिट का लेगा बागी तीन तरफ से फिट का आगे से फोर फिट का अब अब कितना इरिया बचा मेरा भाई मैं डामेंशन लिंक देता हूं तीन तीन फिट चुड़ा था सर आपने जी फिट इसको आम लेंग्योज में सर बॉंडरी भी कह सकते ना सर कि बॉंडरी छोड़ते हैं इसको बाउंडरी के स्पेसिंग भी आप कह सकते हो सेट बैक है ठीक है हम मॉडरेन हास प्लान के साब से बनारे हैं जैसे कि आपके पॉर्ष एरिया में प्लाइटी है तो उनमें चार तरफ आपकी बाउंडरी वाल भी नहीं होती है फेंसिंग का यूज करते हैं वह जैसे फॉर् नहीं होती है तो खाली प्लॉट एडियों को सिंपल एक लाइन स्रक्चर से दिखाएंगे बाद में सेपरेशन के लिए उसके प्लाइंग कर देते हैं अपना फैंसिंग के उपर ही उसको कवर कर देते हैं वह फैंस भी दिखना बन दो चलने है चारों तरफ सेट बैक कि इत एंट्री रोड के तुम्ना चोड़ टोड़ है जदली अब यह जो एरिया बचा हमारा इस एरिया में हमें क्या करना है वह कार की पारकिंग भी था चाहिए अब पीछे नहीं लेकर जा सकता की अगर पारकिंग पीछे गयां तो जाएगी तो कार पार कार रोड से ही तो मुझे इसलिए parking को जनरल ही कहां रखते हैं रोड से ? अटेज करके ? रखते हैं नहीं रखते है ? तो इसलिए निए रखते हैं ? तो आप किधर रखेंगे ? में रोड यह नहीं है ? यह तो लेफट और पर आएगी यह राइट कॉर्ण पर ? इतना बड़ा स्पेस तो है कि सेंटर पर पार्किंग नहीं है ना, तीस पेटि धाम तो टोटल था उससे भी सेट बैक क्या बड़ा का बार्किंग का इस भी शूठ आपके पास आने जाने का तो इसके लिए मैंने क्या कि यहां से इसको कर दिया अब कार की विर्थ बताया था आपको कितनी होती है शिक से रहे हाफ फिट के अप्रॉक्स होती है बड़ जो पार्किंग के लिए छोड़ते हैं वह कितना चोड़ते हैं आपके पार्किंग यहां से टैन फिट स्पेस छोड़ दिया अब कितनी जाएगी अपकी डेप्ट होती हो कार पर डिपेंड होती है जैसे आपने देखा यह आपकी योदिया यह इन टाइपकी कार्स वह कहते हैं है थे नेक्स कार है जो लेंद्ट होती है वह काम होती है वह आपकी 3-3 मीटर होती है ठीक है तो इनमें आप 10 से 12 फिट छोड़ सकते हो नेक्स उसके बाद कहा रहाती है सिडैन जैसे की डिजायर हो गई आपकी ठीक है इनके पीछे में इनके पीछे डिगी का अटेश्मेंट रहता है इन टैप की कास के लिए हम 12 से 15 फिट लेके चलते हैं तो उसके बाद और आपके लॉंग लेंथ वाली का रहाती है जैसे अर्टी का है ठीक है इनके लिए लेंथ हम जादा लेके चलते हैं 17 फिट तक लेके चलते हैं ठीक है जिस टाइब की कार क्लाइंट के पास होगी उसी साफ से हमें पार्किंग स्पेस भी दे रहो जनरली स्टेंडर्ड तो अब कार की लेंथ तो जो होती है वह हमारी आट फिट के असपास भी कार की लेंथ आदिये 2400-2600 लेकिन मैं पूरी टोटल आट फिट कार अगर कार की लेंथ आट फिट है तो मैं पार्किंग स्पेस डारेक्ट एट फिट नहीं दे सकता क्योंकि पीछे गेट आएगा अब गेको खोलना बंद करना होगा तो अगर इसे यह फिसक भी भी ओरंड हम के ऑ होती है कि कार में कि रह टने के बाद यत यह अंदर नहीं खुल रहा तो वह बाहर तुछा जाता आ है लेकिन हैंन गयखें होने के बाद प्रोविजिण अंदर और बाहर दोनों तरफ सरुंद न तो जहां पर प्लॉट एगे बढ़ा होगा हम इसी तरीके से लेके चलेंगे गेट अंदर और बाहर दोन तरफ खुल सकें जब मुल्टिपल कार खड़ी होगी तो गेट बाहर के तरफ कुलेगा जब वन ये टू कार खड़ी होगी है तो गेट अंदर की तरफ भी खुल सकें इस टाइप का प्रोविजन लेकि जबते हैं तो फिलाल हम यहां पर क्या कर रहे हैं हमने इस प्लानिंग का स्पेस मिलेगा वह सिर्फ इतना स्पेस मिलेगा अब यह कितना बेल रहा है हमें इसको चैक करने ञेले हमने के गया किया डॉवल एंटर चुल अठर के बीजा आप पॉइंट और के और आफ और थे और आपने पॉइंट देने के बाद एंटर कर दिया एंटर करेंगे यहां एरिया क्या है नीचे आप इसको स्क्रॉल अप करोगे तो यहां पर आपको एरिया दिखाएगा कितना आ रहा है चारसो पिछेंटर यूनिट क्या रही है स्क्वार फिट आ रही है अब हमें प्लानिंग किसी जिसकी बनी है कार पार्किंग तो अला कड़ गई तू भी एच के का मतब क्या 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 टू बेड्रूम एक हॉल एक किचिन लिविंग रूम यह डाइनिंग एरिया वाश्रूम भी होगा अब रूम अगर मरे से मरा भी लेकि चलों होगा यह तो कि प्ला टो आगि अयह रूम होगा तो आप जंग अब इस के आप कि जिन भी आएगा कि जिन भी एक होगा तो चार सो सतर इसके अगर तो यहां पर चला गया अभी मैंने मैं सिफ कारपेट एरिया इंक्लूड किया और यह मेरा टोटल कंस्ट्रक्शन एरिया होने वाला है बिल्डप एरिया बिल्डप एरिया में वॉल भी तो आएगी स्टेर्स भी आएंगी वह भी तो स्पेस खाएंगी इसके बाद वाश्रूम तो है थिन आप जैंतने बिल गफ़ार कंद म्हों इसहाएँ जहतो लेकर दे नहीं पड़े का एक इसमा जुड़े तुड़े इमनेद में और यह समें इसउत अए युड़ा देना डफ़ेका इसमाटत पिस तो द Europolut वह सारी चीज़ने आ पाएंगी नहीं आ पाएंगी इसे लिए हमने बिल्डिंग डिजाइन को ड्यूप्लैक्स में ढ़े किया था है ड्यूप्लैक्स मतलब ग्राउंड फ्लोर भी हमारा तो इसमें क्या है यानि कि कुछ कुछ चीजे हमें ग्राउंड पर प्लान करने पड़ेंगी और बाकी जो चीजे बचेंगी वह उपर प्लान करने पड़ेंगी अब क्या चीज ग्राउंड पर रखा जाए यह डिसाइड करना जरूरी होता है जैसे कि हम पार्किंग नीचे ही रख सकते हैं उपर तो नहीं को उपर लेके जाता है आप जितने भी शोरूम देखते हो उनमें सारी बाइक जो वो कार्ज होती है वो फर्स्ट फ्लोर सेकेंड फ्लोर पर खड़ी होती है हाँ वाली लेफ्ट होती है आपकी वेकल ट्रांस्पोर्टे चमाली ठीक है लाश्पतनगर में आपकी वहां पर आप जागे कार कड़ी करो है अलग लग फ्लोर पर आटमेटिक पार्किंग पार्किंग कर सकते है अच्छा ग्रांड में पार्किंग दे दिया अब और क्या चीज़ बची गैस आएंगे अब गैस्ट रूम में फर्स्ट फ्लोर पर रखूं तो जादा बेट रह अच्छ लाफ़ तो जादा बेटर रहएंगा अच्छ रोम करते न माना था हो तो सब कराएंग कता न क्या जुद करना की भी उपर रखा जाए और वश्रूम नीचे रहा है क्योंकि दोनों नीचे भी सही नहीं रहेगा और दोनों का ऊपर उना भी और और बच्छा क्या की और दो बैडरूम अब आपके पर च्वैस है या तो बैडरूम नीचे रखों इतना स्पेस तो है नहीं कि दोनों बैडरूम नीचे आजाए है ना एक ही आप आएगा या तो बैडरूम नीचे आएगा या किचिन नीचे आएगा अब अगर बैडरूम नीचे रखोंगा तो किचिन उपर रखोंगा किचिन उपर और बेड्रूम दोनों को उपर रखते हैं एक हाल नीचे गेस्ट वाला एक हाल उपर हो जाएगा हमारा तो इस टाइप से हमें इसको ब्रेक अप किया तो सबसे पहला काम आपको इस चीदों को सब्सक्राइब करना होगा कि कहा प्लानिंग मुझे कहा कौन से फ्लोर पर क्या चाहिए ठीक है ड्यूपलेक्स में यह सिंग जैसे फार्माउस जब हम डिजाइन करते हैं तो जरूरी नहीं है कि वो फ्लैट सिस्टम पर जाएगा वो ड्यूपलेक्स या फार्माउस डिजाइ कराता है तो हमारे पास मुल्टी स्टोरी है प्लानिंग करने के लिए लेकिन सारी चीज सब जगा नहीं दे सकते हैं हम लिमिंटेड है कुछ चीज़ है में नीचे देनी पड़ेंगी कुछ उपर जड़ पर अजब हमने यहां पर डिसाइड कर लिया इसके असाफ साफ साफ करेंगे प्रोशीट करने के लिए सबसे पहले चारोत तरफ में क्या देना होगा वाल्स देनी हूं ज्यादतर हम आज के टाइम पर फ्रेम कंस्रक्शन की वाइसे कौन सी वाल टाइप यूज करते हैं यानिकी पार्टिशन वाल तो मैंने क्या-क्या चारोत तरफ से 4.5 इनको एक्स्प्रोट बिटा लिया लिए अच्छा जीना इस्टेट्स देना पड़ेगा न उपर तो नहीं दे सकते हैं यह दे सकते हैं उपर नहीं देंगे फिर दोनों तरफ रहेगा अच्छा अब कार यहाँ पर पार्क होगी हमारी घर के एंटर करने के रास्ते दो सकते यह तो कार पार करकर में तरीक चाहर इंगें तरीकी कर्में अच्छा इंट सामने सभिते मत और नहीं इस गाहिए और जोत का रहें आब कर दो और रहेगा थgate सकते हैं how to get the car parking in the corner Central right-hand अब क्या घर में। He कहीं जे खरेंके लेकिए पीज एал जाएक तो यहान से यहाँ फ़ीज़िए जाए जाएगा यहाँ से इं़र के जाएगा ? शुआ तो एंटर करने के बाद क्या होना चाहिए हमारा má इस ंर फॉण होना चाहिए तो यहां पर आ सकती है हमारी रूम साइज देख लेते हैं कितना बड़ा आ रहा है तो यह रूम सफिशन था है हाई है तो चीजों को छोटा नहीं रखना होगा थोड़ा सा बड़ा रखने की कोश्च करेंगा तो आपने ठीक सफिशन बहुत बड़ा नहीं है लेकिन बहुत चोटा भी नहीं है तो यह गेस्टरूम के तौर पर हम यूटिलाइस कर सकते हैं हम क्या करते हैं जहां में रोड जो व्यूपॉइंट होता है ठीक है कि उसके उसमें क्या करते हैं भड़ी बड़ी ताकि आपका नीचे का फ्रेम आजाएगा उसके उपर पूरा फुल ग्लास दे दिया आठ फिट तक का उससे क्या होगा जो भी अंदर पैठेगा उसको क्या होगा पुर बाहर का व्यू दिखेगा तो इसलिए वह जातर ग्लास अप्रोच को प्रेफरेंट दी जाती है ठीक है तो इस वेज़े हम क्या करते हैं पीच में क्या दे सकते हैं एक स्लाइडिंग डोर दे सकते हैं अब यह आपका ही तो स्पेस है किसी और का नहीं है तो यहां पर आगे आपका थोड़ा सा उठा दि का उपर होगा तो अपर करने के लिए स्टेप की दबत होगी तो यहां पर क्या कर देते हैं व utilizowych कर देते हैं आगे आपके यहीं चेर डाल देते हो जिससे कि एम World का शेम जेए तेपmos और फ्लोरिंग कर देते हैं ठीक है उससे अच्छा लगने लगता है अगर वैसी अप्रोच देंगे तो डॉर को अगर आप बाहर सी एंट्री दे रहे हो पूरी प्रॉपर तो उसके लिए डॉर को साइड में रखा जाएगा इंडिया में जाता साइड के डॉर चलते हैं बट अश्क में यकष्रे थे डी जात्याओ आध मला है अब चलता है जीन कि शुक्राः कि मैं तर अब कि इतार देना चाहिए हूं हूं है फो इन हम गश्री अवह सबस्क्राओं कि अगर मैं स्टेर्स इदर बनाता हूं तो मुझे क्या करना पढ़ Daysल 에 dalम खेई pan तो मुझे इस पर ज्यादा पैसा खच करना पड़ेगा उसको अच्छा दिखाने के लिए मतल मैं वोड की स्टेप्स दूगा या ग्लास की स्टेप्स दूगा मतल रेलिंग जोगी वह मैटल की नहीं चलेगी वह ग्लास की देनी पड़ेगी मुझे अच्छी प्रीमियम क्या सब्सक्राइब की मुझे हैं पास घुचा है तो उसमें पैसा मेरा क्या होगा कि जाधा खर्च और फिर वह इस पेस को भी क्या करेगा वेस्ट करेगा यह वाल्ल टककर मिल रही हैं हमें तो यहां पर अगर मैं दिना देता हैं घुमा के तो वह वह इसी के पीछे बैक में छ आपको सब्सक्राइब तो एंट्रेस दे रहे हो और फिर चड़ा रहे हैं तो इसके लिए आपको यह आप से जो छोड़ना पड़ेगा स्टेर्स की जो विर्थ होती है वह आपको पहले भी बदा थी मैंने किनी होती है मिनिमम 3 फिट होती है स्टेर टो ज्याद़ अच्छी है नहीं मिलती है तो इसको 3 फिट पे कमपाइल कर लेते हैं तीम प्रेक्ड से कम कोशिश करते ना जाए बट हम कोशिश कित्की कर रहें है तीन फट लेने कि तो अब अगर मैं यहां से झाल हूंगा तो दोर खुलने का पर स्थे के उपर चला गया मतब किसी को एक तो यहां से का पर चलेगा यहां से यहां से कोई गैस आएंगे तो उनके लिए दोर फ्रेंट से लएगा अच्छा अब यहां पर हमें स्टेप देने बट लेंडिंग प्लैटफॉर्म पीछे भी आएगा या नहीं आएगा तो तीन फेट हमने पीछे थे छोड़ा थे छोड़ा थे त्रिम कर दिया अब यहां इसके अब आपना फूट की लेंद दो होती है वह अपकी एट इंचेश नहीं पड़ा या तो आगे का इससा पड़ेगा या पीछे का इससे क्या ओता आपका एक्स्रेंग के चांसे जादा रहते हैं इसलिए हम कोशिश क्या करते हैं स्टेर्ट के स्टेप को थोड़ा सा चोड़ पर वही जहां इस पेस कम बचेगा वहां कम भी करेंगे जैसा भी मैं 10 दूँगा अब मुझे लगता है नहीं स्टेप नहीं चड़ पा रहें तो मैं क्या करूँगा एट पर नाइन पर एट पर एट से कम नहीं जाएंगे तो मैंने इसको क्या क्या भी 10 पर रखा किते चार पांच पांच थैप अच्छा यह नीचे अली लेंद कितनी है भाई साथ फ्रिट किते स्टेप्स हो गएते हैं यहां पर गेट तो यहीं खुलेगा हमारा इधर तो इधर को ब्लॉक करेगा ऐसे भी खुलेगा तो इसको ब्लॉक करेगा ज्यादा बैटर है बिल्कुल गॉर्णर से खुले ताकि इसी स्पेस को ब्लॉक करे रहे हो तो गेट यहां कुलना चा सबढ़ requirements पाक है थोड़ा ज्यादा बढ़ा एक टब में कितने रिया था कितने इंके बच रहे होगा है उ हमें इनडी को फोड़ा कर ले थे पम काम आग्डिक रोडिक त्रॉडू एक दो तीन चार पांक च्छह श्टेप आगए श्टेप दूसरी तरब भी आएंगे श्टेप बारा स्टेप हो गए ठीक है अब एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर की स्टेंडर हाइट कितनी होती है हमारी तीन मिट्र याने की 10 फिट ठीक है स्टेर्स का राइजर जो होता है वह स्टेंडर्ड को स्टेंडर्स करते हैं कितना रखें अब अगर देता हूं तो तो six inches के इच सबस्कें सब्सक्राइब जाने कि जो स्टेप होता है ते होता है याने कि यह जो एक स्टेप में कितने का है ईट में k rains एक एक फिट में कितने ही एक उठनु के लिए किता चयको की जौर्फ है मुझे आर्माइर तट के चड़ने के लिए कितने अरए कॉर्ट है श्रय यहां तो यानि बेस्ट तो हमारे कम आ रहें तो याने की चैंट में तो मैं नहीं चड़ा सकता इसको इसको वह बच रही है अगर ज्यादा होती तो मैं दस स्टेप एक तरफ देता दस दूसरी तरफ देता पूरा स्टेप चड़ जाता अब क्योंकि मेरे पास लेंथ जो है वह लिमेटेड आ रही है तो मुझे दीने को उ जितना छोटा होगा उतने दीना चड़ने में असानी होगी या नहीं होगी जैसे मान लो मुझे यहां से उपर चड़ना है अब मैं बीच में खाली प्लैटफॉर्म है उस भी चड़ सकते हैं तो पांच बिट के हाइट आप चड़ जाओ अपको लटक के चड़ना पड़ेग इसी लिए राइजर को क्या करते हैं कम रखा जाए लेकिन आप राइजर को कम रंख गा तो लैंद नमबर ओफ स्टप स्क जाएंगे हमारे जाद है तो है advice कितनी है टोटल हमारी फ्लोर फ्लोर दस एक स्टैप की हाइट कितनी है एच परमान कने सेप में आप जाकर कितने स्टेप लगेंगे मेरे हाइट 10 है एक स्टेप की हाइट किती है 6 इंचे उससे डिवाइट कर दो अब ये फिट है और ये एक ही यूनिट में काम होना चाहिए तो एक स्टेप में कितने इंच होते हैं तो टैन इंटु ट्वेल्फ बाइए सिक्स तनी कितने स्टेप में उपपर पहुचूंगा मैं अब अगर मैं राइजर को हाजी यह हमारा राइजर है यह क्या है अगर मैं इसको बढ़ा दूं मैं 10 फिट हाइट ले रहा हूं और करो कितने स्टेप लगेंगे कितने लगेंगे क्याल्कुलेटर खोल लेते हैं टैन इंटु टुएल्फ डिवाइड़ बाइट बाइट सेवन पॉइंट पॉइंट फाइव सोला स्टेप है यहने कि सोला स्टेप का मतलब आठ एक तरफ आठ दूसरी तरफ बढ़ हमारे अब इसके लिए क्या कर सकते हैं इसके लिए काम यह कर सकते हैं एक एक स्टेप बढ़ गया काउंट करो कितने हो गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौह दस ग्यारा बारा तेरा चौदा कि दो स्टेप हम नहीं है यह यहां पे क्यों किया जयता है इस टेप से भी किसे मिलते हैं इन स्टेप में चांश से जाधा रहते हैं इस धेरना नहीं किया बनाए गुर उपनी मलापनून बहुत है की फ्लैप्शॉम इस में सब्सके से यह जा सकता है मैंने ट्रेट कितने का लिए था दस का लिए था अब मैं आठ का ले रहता हूं एक दो तीन चार पांच छे साथ एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ वहां लेकिन किदर बढ़ाओं प्लैट्फार्म चोटा कर दो साथ इंची बहुत कम हो गया कैसे कम करें कि देखो एक्चिल में क्या है हमें कितने स्टेप चाहिए थे इस सोल इस टैप एक्चुली क्या होता है आपका ग्राउंड फ्लोर हो गया यह उपर आपका फिर्स फ्लोर आगया फिर्स्ट फ्लोर में इस लाइगा या नहीं आएगा विज्डियु प्रेंग्राइग तो पड़ा होगा या ना जैसे आप जमीन जैसे बैट रह पैट वह स्टैप होगा स्टैप होगा स्टैप हमारा यहां से चलेगा आखरी जो स्टैप हमारा वह किस में आता है हमारा तो एक्च्वल में हमें जितने भी स्टैप हमने कल्कुलेट कि उससे में एक स्टैप कम चाहिए होगा क्योंकि है यहां से यहां तक यह दो फ्लोर राइट यह एक्च्वल में स्टैंडर है हमारी कितने होनी चाहिए यह जो श्लैब आता है उपर वाला यह आता है आपका 6 inches का इस टेंडर ठीक है जहां स्टोरी ज्यादा होती है यह नाइन इंचे जाता है तो 6 इंचे का स्लैब होगा तो जो नीचे की क्लिरेंस बचेगी वह किती बचेगी भई कि दस्ट में से चैंज कर जाएगा नहीं फॉर क्यों एक फट में बारा इंच होते हैं ना दस में से चैंज जाएगा बारा में से जाएगा पॉइंट भी नहीं 9.6, 9.7 इंचे वह जाएगा बारा से पंदरह इंचे रहता है नहीं से इंचे रहती है कॉमर्शल सेट अप जो था हम वहाँ पर 9 इंचे लेते हैं कोई होस्पिटल बनेगा वह 9 इंच का होगा क्योंकि बीम जोगा ना हैवी पड़ा होगा वाल वगयरा होते हैं तो वह 9 इंची का पी मुस्टी के इंदर फ्लश होके आ जाता है वन फ्लश इंची का डालते हैं पर कॉमर्शल सेट अप में 9 इंची का डाला जाता है जैसे ऑस्पिटल होगा ना आ तो ये समझ मैं आखनी यानि की क्या चाहिए कम चाहिए तो हमें इस देखे तो 16 से एक कम चाहिए होगा ठीक है ता कि लौण UM काम करते हैं कि इसको 9 करके देख लेते हैं कि लिए एक दो पूर प्रॉपर आरहा है देखो एक दो टीन चार पांच ज्था साथ साथ चाहिए तो वह एक और हम इसको यहां पर एड़ करके दे देते हैं ठीक है इस तरीके से अड़ करके दे दिया है कि तो इधर आ जाएगा हमारा कोई प्रॉब्लम निये लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या आई तो यह वाली लेंडिंग जो थी जब अगर लेंडिंग आप स्टैप में काउंट निकरोंगे तो वह ऐसी आएंगी ठीक है स्टैप में काउंट करोंगे तो जहां राइजर आएगा वहीं तो आपको अलिमेंट दिखाना होगा ना किया जाएगा पर हमारा क्या रह जाएगा वाष्रूम रह जाएगा इसलिए मैं क्या कर रहा हूं ऐसे डिलीट किया मैंने यह बिर कितनी है 11 फिट मैंने यहां से तीन फिट इस पेस छोड़ा इनर तीन फिट इनर मैं स्टेर्स को अभी तग हम डॉब लेग शेप में चड़ा रहे हैं अब मैं डॉब लेग में नहीं चड़ाऊंगा एक कार दो कर दो टीन चार पांच आ प्रशा और बल्कि यहां पर आप एक काम कर सकते हों दस दस इंची का भी देख लेका यहां किया एक दो थीर चार पांच पांच आप आगा है काउंट करें यहां से अब याने की जीना जो है वो ऐसे नहीं चड़ा रहा हूं है इस तरीके से चड़ाऊंगा है इधर से चड़ा रहा हूं किस्टेब काउंट करो कितने हो गए वन टू टू ट्री फोर फाइब और यह सिक्स सेवन एट नाइन टैन इस तो इधर भी आ रहे हैं भाई शिक्स तो यह भी हो गए ना टैन और शिक्स वेस्ट है पूरे लेकिन इधर से चड़ाने में एक फाइदा यह कर सकते हो आप कि राइजर जो हमने साथ का लिए साथ का लिया था साथ ज्यादा है हाई एन क्लाइन के स आप से बना रहे हैं चैसाथ के बीच में रखने कोशिश करें तो मैं काम करता हूं 120 को वापस से डिवाइट कर रहा हूं सेवन से कित्ते से बारे 17.14 अब 0.14 का मतलब चाह ओंगा या तो स्टेप 17 चड़ेंगे यह ठारा चड़ेंगे 0.14 लेकिन कम दो इंची का सपेस को नगलेक करता है यान इस केस में गाओगा एक स्टेप जो होगा हूं हमारा थोड़ा सा बड़ा होगा सारे स्टप नीचे त वह थोड़ा से क्या होगा बड़ा होगा यह चीज होगी क्योंकि उसमें 1.14 इंच भी उची अंदर कवर हो रहेगा तो किते स्टेप सत्रा स्टेप चाहिए सत्रा का मतलब सोला तो तब भी आ जाएगा यहां से आप देखोगे तो एक दो ती चार पांच छह साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा सोला फिर भी आ जाएंगे एक काम और कर लेते हैं कि राइजर को छह पर भी देख लेते हैं 6 जो आएक वह आपका उप्टिमम है ज्यादा बेटर है आई इन प्लाइंट है चैसे जितना कॉमर्शिल में दो चैसे जाता आप दोगे उसको एप्रूब नहीं करेगी अगर आपने कॉमर्शिय सेटप बना रहे हो या रेसिदेंशल भी बना रहे हैं आप तो मैं पता है किONने चाहिए है। क्या है बीड है या तो फर दाने या लिख कि मिल लैए है क्योनके लूं क्यून भी इस से किसी के नीचे क्या बनाओंग वाष्यूमता वक्रेटप डाना तो इसमें क्या होगा मेरा जीना जो हो किया होगा हम चड़ें लेंद yakin मासा घूमेंगे फिर फ्लॉर मिल जाएगा अिस तरीके से जीना हम बनाने वाथ है अर्दू इस टाइप से जीना हम देंगे ऐसे चड़ेका जीम कि समझा जा डूरुब कि और ऑन जना का सकते हो आप C type staircase क्या सकते हो U type staircase क्या सकते हो ठीक है मतलब ground से आप क्या चलोगे ऐसे चड़ेंगे 4 step फिर गुम गए फिर 4 step फिर गुम गए और आपका क्या आगया सर्स्ट फ्लोर आगया मतलब यहां पर एक डोड़ता न जाने के लिए अंदर यहां से अंदर जाने के लिए दोर ता न या गाड़ी चुदर आगया आट वो दोर अमने कैंसल कर दिया अच्छा वो मजबूरी है जाइडती बात है दोर आयका तो दीना नहीं आ पाय गया से और क्यूंकि वो दोर कैंसल करना पड़ रहा हमें उसमें लेंडिंग के नीचे नहीं आ पाता डॉग लैग में क्यूंकि आपके टोटल हाइट है पांच-दस फिट और स्टेश को आप बराबर तो तो पांच फिट पर आएगा और हुमन हाइट कितनी होती है हमें क्लिरेंच चाही होती है साथ फिट की तो जीने के नीचे साथ फिट नहीं आएगा नहीं आएगा तो वहां वाश्रूम नहीं दे सकते हैं लेकिन इस केस में जो दूसरी वाली लेंडिंग स्पेस है यहां तक कितने स्टेप होगा है काउंट करो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा एक स्टेप कितना लिया हमने शे का बारवा स्टेप है वह तो यानि कि 12 स्टेप में कितने हाइट कवर हो जाएगा हमारी शेफिट तो ही जाएगी ठीक है तो वह भी शेफ वह बीशाएग शेफिट है इसमे इंडोर ही स्टेपेस डिया, क्योंड रिया क्योंकि डूप्लेक्स बन रहा है अगर मैं सीडी को बहर की चलता है जैसे मैं कल बनाया था वो बिल्डर फ्लैट में उसमें जीना हमने कॉमंट में डाला था ठीक है अगर यानिकी जीना मेरा कुलता थिक उसमें क्या होता नीचे पी मेरा उपर मेरा तो मुझे क्या करना रहता है तो यहां पर हमारा इसके नीचे आ सकता है इसमें लेकिन समान ले जाने में थोड़ी सी प्रॉड्डम होती है क्यूंकि टर्निंग बहुत जाद है तो लॉंग आपके दीने से ना जाके बाहर से डायरेक्ट चड़ाने पुड़े है तो इधर की तरफ जाद भाग दिया का फिर आप चाथ लेकिन बात तो यहां तो आपके पांची स्टेप ऐंगे इसमें फाइदा क्या हो पांच स्टेप यह और आगए तो यहां पर वाश्रूम के नीच उपर हाइड मिल गई इन पांच से वरना हाइड नहीं मिलती है वरना उसके केस में क्या करना हुपड़ा अगर आप देखो थो तो उसमें क्या किया थे तेन फिट ऐसे था तीन फिट ऐसे था और तीन फिट ऐसे था उसमें हमारे स्टेप्स का राइजर भी जादा था प्रेड भी कम था एना कि वह फर्मा नीन दारी है इस तेपस्टी जारी है एक आप इस टाइप से दना मारा अब इसमें वाश्रूम में इसके नीचे नहीं दे सकता था तो मुझे साइड मेलक से बनाना पड़ता कम से कम चार फिट सब्सक्राइब इस पेस देता हूँ मेरा इतना इस पेस मेरा वाश्रूम के लिए इस प्रॉब्लम से बचने के लिए हमने इस टाइप के स्टेक इसको यूज किया ठीक है सब्सक्राइब अब स्टेक की नीचे आप क्या दे सकते हो अपना वाश्रूम का सेटप दे सकते हो ठीक है वाश्रूम का सेटप हम पूरे इस पे ही देंगे आप स्टेक की तो मैं वाश्रूम का सेटप है आप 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 चालो। तेक यह अब मैं वाश्रूम किसके नीचे दे रहा हूं तो एक टाइम पर मैं दो चीदों के दिखा सकता हूं क्या है नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि इसके नीचे के स्पेस के उडिलाइज करते हैं ऐसे में हम क्या करते हैं एक तरफ चैर्स रहन देते हैं मतले मैं तो फाली स्टेश्च दिखाएंgovern में दूसरे में वाश रूम दिखाता हैं मुझे स्टेर्सकों तोड़ना पड़ेगा वन उसे के अब टेरिक अब जॉब दे दिया तो आगे स्टेर्स केस का हम कुछ नहीं दिखाएंगे अब वाश्रूम का इतना स्पेस हमारे पास आ रहा है वह स्टेर्स के बीच का स्पेस है वो भी हम वाश्रूम में ही इसे काउंट कर रहा है ठीक है यह दो आली बाला रही है वाश्रूम की और अब बाश्रूम की एंट्री के दर से होनी चाहिए यह तो यह वाले कॉर्ण़र से होगी यह वाले कॉर्णर से होगी अब यहां पर कितना स्पेस बच रहा है हमारे पास अगर हम देखते है अगर मुझे वाश बिसन देना है कोई बड़ा सा तो हम एक काम कर सकते हैं इसको थोड़ा सा और आगे खीच सकते हैं क्योंकि इधर कितना स्पेस बच रहा है हम इधर क्या देना है खाली बस किचिन के लिए 10 से 12 फिट भी बहुत होगा उसके बात आने जाने के लिए इस चाहिए जो कि 3 से 4 फिट भी बहुत होगा तो यादे कि एक फिट अगर मैं इतर आगे बढ़ूंगा तो उसमें कोई प्रॉलम है वो तो आगे की तरफ है तो उसमें कोई प्रॉलम तो नहीं होगी हमें एक से टेट बढ़ेंगे तो अच्छा अगर एक से टेट बढ़ेंगे तो उसमें फायदा क्या होगा उपर के स् वाष्णूम में अगर एक फिट हम इससे आगे बढ़ते हैं तो हम आगे बढ़ने के लिए क्या करते हैं 10 inches का ही क्योंकि राइधान हम कितने का लेकी चाल रहा है 10 inches ले रहा है तो आप यहां से देखो यहां से कितना इस पेसमें ले आपको आप वह पांच फिट मिलिया थाइं फिट का पाफ गेट हो उसके बाद कितना इस पेस पर जाएक आपका सबगोब बचे का सबगोब इतना तो खीक रहेगा एक स्टेप आपको और बढ़ेगा तो यहनि कि एक स्टेप यहां से आपका और कर सकते हो तो इसको क्या करते हैं अब इसका डूर अराम से इधर की तरफ क्या हो सकता है इससे ऐसा करने से क्या होगा हमारा वाश्वूम बहुत स्पेशियस हो जाएगा एक स्टेप बढ़ाने से इधर कोई खाल जाता कमी नहीं दस इंची तो कम हुआ सोला फिट था तो पड़ेगा लेकिन उससे क्या होगा वाश्वूम आपका यहां जाएगा डूर खुलने के बाद ट्वालेट सीट आपके इधर आजाएगी और पीछे बैक में शावर यूनिट आजाएगी आपके शावर यूनिट बिल्कुल सेपरेट अब शावर का वेंटिलेशन कहां से हो जाएगा दोनों वाल आपकी अपनी है दोनों तरफ ओपनी है तुम्हा से हो सकता है और पाइप इसके पीछे से उतर सकता है तो आपको शावर की दरवत रही पाइपी बिल्कुल लेंड से उतरा पाहर से तो कोई लीकेश्री प्रॉलम हुई नहीं वो शारी चीज़ें लीके अंदर टावर जानगी अगा है ठीक है तो फॉलम एक स्टेर्स प्रॉलम नि करेगा सर वहां दो बिटा एक स्टैप बड़ा गया तो हाइट तो और मिलगा ही ना मैं अगा मंलब भी स्टेर्स का वो स्लैप आएगा नि वह नि आएगा सर उसमें वह आप जो बढ़ेगा उससे वह अवरकम होता जाएगा अच्छा आटे जिर ना वर ना फिर वही है कि आप ट्वालेट सीट पीछे पर और शावर आगे करें देख जाए तो वेट एरिया आपका अलग होना चाहिए और ड्राइया अलग होना चाहिए अगर आप ट्वालेट सीट आगे रखोड़े तो यह आपका ड्राई अरिया हो जाएगा शावर आपका वैट अरीया हो जाएगा जिसमें जितना फ्लोर का आपका स्लोप है वह पानी आपका ड्रेन किदर होगा वाश्रूम में होगा इसको एक लेवल और डाउन कर देंगे आपके साथ फिट आराम से हाइट आजाएगी आप स्टेप काउंट करो कितने हो गए यहां पर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा फिर भी आपको लगता है कि हाइट नहीं मिल लाई तो इसको भी आप क्या कर सकते हो एक स्टेप में और तोड़ सकते हो चौदर स्टेप तो बहुत मोर देन हो जाएंगे और यह वैसे भी एक एक स्टेप आपका डाउन रहेगा चारते चाहिंच तुम्हाप पर कंपंशेट भी हो जाएगा ठीक है वाश्रूम को हम एक स्टेप और डाउन लेके चलेंगे ग्राउंड फ्लोर वाले को संकन उसको और नीचे चलाएगा प्रियाने के ठीक है रिग्जिन नसीम रिग्जिन यस सर ठीक है अम उसको और ज्यादा डाउन ले जा सकते हैं अब डाउन लेके जाएगे तो फ्लोर लेवल में गैपिंग आ जाएगी उसको तिखाने के लिए आपको एक लाइन से दिखाना पड़े और वनना आप एक काम करो कि गेट को अगर अहाँ से दे रहे हैं अगर आपको लगता है कि यहां पर हाइट नहीं मिल पा रही है तो ट्वाइट सीट आप इद़ की तरफ दे दो एक गेट को आप इसर आप इठ आ रहे हो बीच में आएगा तो वो फ्लोर का आपको ने वह ज़ादा बैटर रहता है बस यह ए देखो दो ही च्वाइस है या तो शावर इदर देंगे या फिछे देंगे शावर अब उसके साफ से आप चाओ तो आगे डेवलप करना या फनीचर पर देखेंगे उन चीजों को फिर तब डिसकस करेंगे जब अंदर के अलिमेंट रखेंगे अच्छा अब यहां पर हमें क्या चाहिए किचिन का सेट अप देना है एक तो एंट्रेंस हमारी या तो इस साइट से देनी पड़ेगी या फ्रेंट साइट से देनी पड़ेगी है मैं यह तो है पक्का अब यहां पर हम क्या दे रहे है किचिन का सेट अप है एक सर्विस दोर पार यहां से यहां से इंटर नहीं कर पार हैं तो फिछे से देनी पड़ेगा तो मैंने पीछे से दाइफिट का दोर दे दिया अब आप मॉडर्ण हाउस प्लान में किच्छन टाइप आपको मैंने बताया था जनेरली कैसे रखते हैं डबल तो उसी टाइप की अप्रोच मैं भी या पर लेके चलूंगा तो मैंने फीचे की तरफ दिया अब कि तेगने साब की इस्टेंडर्ड दो फिट की होती है अब किचिन में मुझे विदे नहीं होगी यह टोटल लेंथ कितनी आ रही है मैं सबसे पहले तो नाइन इंचिस का गैप लेता हूं यहां तीन फिट का फिर से गैप लिया मैंने इसके यहां फ्रेज आ जाएगा हमारा इस तरीके से दोर खुल जाएगा और उसके बाद रहेगा थोड़ा अभी भी इसमें हम एक सिंक देंगे बड़तन दोने के लिए पी पीछे से उत्रेगा है ना तो कोई प्रॉब्लम तो है नहीं इसमें विंडू भी दे सकते हैं पीच में जिस्से की वेंटिलेशन बना रहेगा तिक यहां पर आपने फ्रिज दिये है हम इसको एक काम और कर सकते हैं थोड़ा सा और छोटा कर लें और तीन करेंगे इस तरीके तरीके तरी दिए तरीके थक्र दे दिए फ्लैट भी छोड़ सकते हैं थोड़ी से फ्रेमिंग कर ती है तरीके से बीच दोर तो हमारा अंदर ही उपन होगा बाहर उपने बिल डोर नहीं रखते हैं अब एक स्लाइब आगया पीच्छे काउंटर आगे रखा चाहिए यह गैप कितना होना चाहिए अगर एक पर्सन के साफ से करता तो डाइफिट काफी था वही आगे खड़ा हुआ वही मोड़के पीछे कर देखेंगे और दो पर्सन अपोजिट डारेक्शन खड़े वह तो अगर मोड़ें तो क्या हो सकता है इसलिए जो गैप होना च गए तो मैं क्यार लेके चाहिख जबना है उब चार इतका गैप लिया वैंने अगर झाली को कि जार। अगर मैं चाहिए कि पीछे में करूं उसके आगे एक प्रेकफस काउंटर टाइप से बना दूं जैसे आपने यहां सेंटर बैदें विचा समय काउंटर देखा है उसम तो कुकिंग करेंगे तो कुकिंग का स्लैब जो होता है वो पीछे रहेगा यहां पर कुकिंग स्लैब होगा ठीक है जिसको दो फिट की स्पेस की दरवत है इसके बाद हम काउंटर को थोड़ा सा उठा देते हैं जिसको ब्रेकफास काउंटर के तौर पे यूज करते हैं तो इसके लिए इसके लिए इसके लिए अपका किचेन एक डिजाइन हो गया हाँ इसमें आप एक काम और कर सकते हो यह वाले स्लैब को थोड़ा सव और और पर इसके लिए तो को यह बढ़ा सकते ही वह और बंस्ट करेगा इसर appeal किसे गरे स्लीज़ घटम अफटन के साफ लगी क्रश्टा तो फाइव ज टियए जाए ब साफ इसट्ट दिया जाएगा फौर परसंन के इसाफ स्ट्सटें घजा देंगे 6 त फॉर परसंने स्टेंगी तो तो आपका सेटिंग यहां आ गया पिछे आपके स्टूर्स आ जाएंगे यह आपका गेस्ट हो जाएगा अब अगर आप यहां पर सेपरिशन चाहते हो कि गैस्ट बैटे हुए है किचेंग पूरा विजिबिलिटे हुए ताकि कोई बैठे तो कम से कम किचेंग का व्यू देखेगा अब किचेंग अब किचेंग भी हमने हाइन क्लाइन के यहां पर आपका कुकिंग होगा चिमनी जोगी वो पर से लटके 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 आएगी जो आइलें टाइप जैसे आपने मास्टर्शाफ गरागे शो देखे अब कर दो देखा ही होगा तो उसमें जो उनके कांटर हैं देखा होगा कि वो खाना जो बनाते हैं तो आगे वाले कांटर बनाते हैं तो उसी टाइप का ही अपरोच मैं इसमें दिखाता हो और अब देखने हैं जैसे यह पीछे अब आपका बीच में गया दूसरा अब हो गया और आगे आपके शिटिंग इस टाइप की अपरोच हमने दी है अब है चिमनी यह उसमें कुकिंग पीछे थी इसमें यह देखने बीच में से लटक रही है ठीक है इसमें कुकिंग फीचे बीच में आगी है यह आपका breakfast counter है भीच हूदी है इसमें किस ताइप की approach दी है में इस ताइप की अपरोच दी है जिसमें कhon Hillsनी बीच में भी हम आगी कर रहे हैं तो इसम इसमें कुकिंग है नचकता हो यह बीच में से लटक थी नचता है अगी Be यहां पर उसके उपर एक शीन मटल की वो नहीं लगा रहता है पंखा चलता रहता है क्या काम होता असका दौहां खीछता है बस तो वही चीजिए भी करती है जितने भी फ्यूम्स होते है उनको खीछती है इसके अंदर modern houseplant में जो चिम्नी होती है उनमें इसके अंदर lights का setup भी होती है इसके अंदर light होती है ठीक है तो यह हो गया हमारा यहां पर आपका फ्रेज आ जाएगा इधर आराम से mobility के लिए space रहेगा अब अगर मैं यहां देखूं वाल के और इसके बीच में कितना gap बच रहा है अब एक फिट नॉइच का गया पर जो की काफी है sufficient है आप stool रखोगे यहां पर यह मैंने इसको नॉजिंग कहते है यहां पर आप प्लैटफॉर्म जो है इसकी वाल जो है अंदर है यह बहार निकल रही है इसका इसको हम नॉजिंग कहते है तो generally इस ताइप से रख जाते है चार तशेहिंग की नॉजिंग इंके अंदर रहती है ताकि आपके इस तूल जाओ इसके अंदर ग्लाइड करके चुपा जाते है और पीछे इस पेस अभी भी एक फिट नॉजिंग का है विजह से मैं आपको बताया था कि अगर हमें प्राइविसी चाहिए हम नहीं चाहते कि यहां पर विसिबिलिटी रहे तो उसके लिए हम क्या करते है यह यह पार्टिशन वाल की हाइट जबर नहीं कि फुल हाइट हो साथ पेट की प्रेशन वाल क्या जो कि लुक को से इसके छिह सेपरिशन चाहिए ठीक है तो उसके लिए हम पार्टिशन वाल कैसी रहती है वोट का होता है जैसे आपको यह लगा दिया जनरली इस टाइप के देते हैं किचन जहां पर पीछे किचन है यह लिविंग रूम है दोनों को पीछ में पार्ट क्या देदी हमने एक वोड का फ्रेम देदिया पीछे फ्लूटे ग्लास जादी है प्रेशन के लिए विजिबिलिटी को नहीं है तो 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 सॉलिड वाल आईगी तो उसको कवर करने के लिए जादा पैसा लेगा इसलिए क्या करते है ऐसी चीज़ देते हैं जिससे लुक भी खराब ना हो और आपका बेसिक परपस भी सॉल्व हो जाए जादा तर इस टाइप वोटन पार्टिशन उसमें शेल्व देते हैं समानवा नखने के लिए कहीं इसके बीच में एक्विरियम देते हैं जनरली ये काम आपका लिविंग रूम और वाश किचिन के सेपरेशन के लिए ही किया जाता है इस टाइप के जल रहे हैं बीच में लाइट दे दिए प्लै एलिमेंट्स चलता है ऐस टाइप के पर्टिशन वीड उस का जर्णली चलता है ज्या रहलों हम क्या कर दकते हैं सब करने के लिए दे सकते हैं रहे हैं बाकि आपकी मर्दी है आपको नहीं देना है और कि जगों पर इसकी बुरे स्लाइडिंग दे देते हैं ग्लास के ब्रॉस ब्लाक्स उसके तौर पर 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 दे देते हैं यहां पर भी देखो पीछे केचेन है यह यह ली वाल सॉर्ड वाल चारफिट की बनाई उसके उपर इसको इस टैप से दे दिया पीछे भी शेल्फ हो गए आखे के लिए भी शेल्फ हो गए इस टैप से दे देते हैं ग्लास ग्लास का स्ट्रक्चर दे दिया उसके बीच में ट्रांस्परेंटी के लिए उसके ओपर पॉल चड़ा दी ग्लास पारोटी वारोटी ये तो वाक्षान का खाट आप है आपका लिविंग लाउंच एरिया दोनों के बीच में ग्लास पार्टिशन वाल लेदी तो यह क्या होती है लेकिन पर्टिशन वाल यह चीज देखके देना है कि इनकी बीच में प्रॉपर स्पेसिंग होनी चाहिए प्रॉपर स्पेसिंग के लिए मैं क्या कर दो हूं इसको 6 इंचिस अंदर कर रहा हूं थोड़ा से यहां से स्पेस कम तर दी हमने हमारा चार फिट स्पेस था पहले हमने रखा था अब मैं इसको फिता लेके चल ला हूं खाली साधे तीन साधे तीन फिट स्पेस भी काफी है एक आदमी पीछे खड़ा जाएगा एक बंदा आज खड़ा जाएगा तो यहां पर प्रेक्चर फ्लांग का तयार होगा बताएं यहां तक समझ मैं आज था रिग्जिन ये सच